टीवी सीरियल आनुपमामी, पुपाली गांगुली और गौरव खन्ना को आप अनुपमा अनुच के किरदार में देखते होंगे और शो जो टीवी की दुनिया में टॉप पर हैं जिस पर रियालिटी शोज को भी चुनोतिया मिलती है शो कौन बनेगा करोडपती से लेकर सल्मान खान के बिग बॉस तक सभी के लिए बहुत बड़ी चालेंजिंग है टी आर पी में टॉप पर बने रहना सीरियल आनुपमा की वज़े से इसके ब्यूवर इतने बड़े हैं ऐसे में अनुपमा में अभी तक रुपाली कांगुली की कहानी थी अब जो है एक बहुत ही बड़ी अपडेट है रिपोर्ट कह रहे हैं कि अनुपमा में अब अनुपमा नहीं बलकि काजल की कहानी दिखाए जाएगी काजल नाम की एकलड़की जो बिंदास होगी लेकिन अंदर से कई emotions छिपे होंगी मेकर्स जो है काजल की tragic backstory लिख रहे हैं जिसमें उसने अपनी माँ की गलती से पिता को खो दिया है वो पिता के गुजर जाने के लिए माँ को जिम्यदार मांती है अपनी मा से दूर होकर वो अपने पता का सपना पूरा करना चाहती है गरीबों की मदद करने का तरीका निकालती है और अमीरों को ठक कर गरीबों को मौद मदद करने का भी तरगीब अपनाती है तो बहुत ही यूनिक और बोल्ड किरदार होगा ये आनुपमा इस शो में से पहले बहुत ही बेचारी किरदार में थी जो अपने परिवार के लिए कुछ भी करने को तयार थी अपनी खुशियों को कुर्बान करती थी लेकिन इस बार काजुल की कहानी आनुपमा से बिलकुल विपरित होगी वो फन लबिंग, हिम्मती और नाजुक का किरदार निभाएंगी